हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आपकी डॉक्टर डॉक्टर ज्योति पांडे। अभी जो है व्रत का माहौल चल रहा है, कहीं नवरात्र मनाया जा रहा है तो कहीं रमज़ान मनाया जा रहा है। तो आज मैंने सोचा कि ये जो fasting किया जाता है तो उसका क्या प्रभाव पड़ता है हमारे किसी भी ओरल लीजन पे या फिर डेंटल कैरीज पे, इसी के बारे में आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि fasting में हमारे ओरल लीजन और हमारे दांतों के ऊपर क्या इफ़ेक्ट पड़ता है। तो इस वीडियो में बने रहिएगा, बहुत ही अच्छा नॉलेज जो है वो बहुत सारे रिसर्चेज के बाद मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। सबसे पहले तो ये है कि जो fasting होता है वो हमारे बॉडी के लिए बहुत ही अच्छा होता है। जब हम फास्ट करते हैं या व्रत करते हैं तो उसमें किसी भी ग्रेन्स को लेना मना होता है। आप किसी भी धर्म के हों, आपको ग्रेन्स मना होता है, आपको फ्रूट्स वेजिटेबल्स ये सब चीज़ें ज़्यादा लेनी होती है। तो जब आप ग्रेन्स कम लेते हैं तो ग्रेन्स के डाइजेशन में जो है वो बहुत ज़्यादा समय लगता है, कम से कम 10 से 12 घंटे लगते हैं उसे डाइजेस्ट होने में। तो इसीलिए जब हम fasting के टाइम पे ग्रेन्स को बिल्कुल बंद कर देते हैं तो हमारे स्टमक जो है वो बहुत ज़्यादा हैप्पी फील करता है, बहुत अच्छा उसे महसूस होता है, उसे वर्कलोड कम पड़ता है। इसीलिए हम लोग का स्किन जो है वो बहुत अच्छा ग्लो भी करता है। और उस समय बहुत सारे लोगों को जिनको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम होती है उनका कॉन्स्टिपेशन भी बिल्कुल ठीक हो जाता है। इसी वजह से जो उनके मुंह में छाले वगैरह जो आते हैं बहुत सारे लोगों के, अगर उन लोग fasting करते हैं एक या दो दिनों का या फिर कुछ घंटों की अगर fasting वो डेली करते हैं तो भी उनके जो छाले होते हैं या जिसे हम लोग अल्सर बोलते हैं वो बहुत हद तक कम होने लगते हैं, क्योंकि आपका पेट जो है वो बहुत अच्छा फील करता है, वो बहुत ठंडा और कूल सा महसूस करता है। इस वजह से में जो होने वाले जो छाले होते हैं या फिर आपका जो एंगुलर चिलाइटिस की प्रॉब्लम होती है वो भी कम होती है। इसमें ये है कि जब आप वेजिटेबल्स और फ्रूट्स लेते हैं तो आपको सबको पता है कि वेजिटेबल्स और फ्रूट्स में एंटीऑक्सीडेंट्स बहुत ज़्यादा होते हैं, इसीलिए बॉडी में जो फ्री रेडिकल्स आपके जाते हैं उसको किल कर देते हैं ये आपके नेचुरल ऑक्सीडेंट्स। आप ये एंटीऑक्सीडेंट्स का वीडियो मेरे यूट्यूब चैनल पे भी देख सकते हैं, इसके लिए मैंने ऑलरेडी दो तीन वीडियोस डाले हैं, चैनल पर सर्च करके उसे देख भी सकते हैं। नेक्स्ट ये है कि जब fasting जब आप लोग करते हैं तो इसके फ़ायदे तो आपको ये दिख गए कि एंगुलर चिलाइटिस और अल्सर जो है वो आपके ठीक हो जाते हैं। चूँकि जब आप fasting करते हैं तो उस समय आप शुगर कंटेंट जो है वो आपके बॉडी में कम हो जाता है, शुगर मतलब ग्लूकोज का लेवल जो है वो कम हो जाता है, इसीलिए आपके मुंह में जो डेंटल कैरीज होने की जो संभावनाएं होती हैं वो 10 से 20 प्रतिशत तक कम हो जाती हैं। तो ये अच्छी बात है कि कभी-कभी 12 से 16 घंटे का या एक दिन का भी fasting वीक में ज़रूर करना चाहिए। उससे आपकी जो पूरी सिस्टम होती है बॉडी की वो एकदम रिफ़्रेश हो जाती है और फिर से वो एक नया वर्क करने के लिए अपने आप को रेडी कर लेती है। इसलिए अगर आपको अपने बॉडी को अगर हेल्दी रखना है, आपको उसको डिजीज़ रहित करना है, तो आपको कम से कम वीक में एक दिन fasting करना चाहिए।
और अगर आप एक दिन नहीं कर सकते हैं तो पर डे आपको कम से कम 10 से 12 घंटे वाली fasting करनी चाहिए। उसके बाद जब आपको वीक फील हो तो आप कुछ भी इनटेक कर सकते हैं। और इसका जो है वो ओरल लीजन के ऊपर भी बहुत अच्छा प्रभाव पड़ता है। जैसे कुछ कंडीशंस ऐसे होते हैं जैसे कि आपका लाइकेन प्लानस है, उसमें तो हम लोग fasting को बिल्कुल अवॉइड करते हैं, क्योंकि जब हम fasting करते हैं तो हमारे बॉडी में जो स्ट्रेस हार्मोन होती है वो ज़्यादा क्वांटिटी में बनने लगती है। तो अगर स्ट्रेस हार्मोन ज़्यादा बनेगी तो लाइकेन प्लानस जो है उस पर थोड़ा सा निगेटिव सा इफेक्ट पड़ता है, वो बढ़ने लगता है। लेकिन अगर आप पॉजिटिव वे में fasting को करते हैं, मीन्स आपको जब भूख लग जाती है तो आप कुछ भी फ्रूट्स या वेजिटेबल्स को लेते रहते हैं या फिर पानी का इंटेक अच्छे से करते रहते हैं, जिससे कि बॉडी में अगर डिहाइड्रेशन ना हो तो ये वाली fasting आपकी बहुत अच्छी रहेगी। लेकिन जो fasting जैसे निर्जला fasting जिसको बोलते हैं, जो लोग बिल्कुल जल वगैरह भी नहीं लेते हैं fasting के टाइम पे, तो ये वाली fasting से थोड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, क्योंकि बॉडी में डिहाइड्रेशन होने लगता है, जिसकी वजह से आपके मुंह में ड्राइनेस होने लगती है, जिसको कि हम लोग आम भाषा में जीरोस्टोमिया बोलते हैं। अगर ड्राइनेस अगर होने लगेगी तो फिर आपके मुंह में हेलिटोसिस की प्रॉब्लम भी होने लगेगी। मतलब अगर आप किसी से जब बात करते हो तो आपके मुंह से स्मेल सा आने लगता है, तो ये प्रॉब्लम भी होने लगेगी। पर ऐसी fasting जिसमें कि आप फ्रूट वेजिटेबल्स ले सकते हैं या फिर फलों का सेवन कर सकते हैं, जूसेस ले सकते हैं, तो ये वाली fasting आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहती है। कुछ ऐसे कंडीशंस होती हैं जैसे कि शुगर के पेशेंट होते हैं, जिन्हें डायबिटिक पेशेंट कहते हैं, या ब्लड प्रेशर के जो पेशेंट होते हैं, उन लोगों के लिए भी बिल्कुल एकदम निर्जला वाली fasting को मना किया जाता है, उन्हें नहीं करने को बोला जाता है, क्योंकि अचानक से उसमें जो है वो ग्लूकोज का लेवल जो है वो ड्रॉप कर जाता है, कम हो जाता है, जिससे कि पेशेंट को जो है वो प्रॉब्लम होती है। लेकिन अगर उसमें भी अगर इस टाइप की fasting करें कि उसमें कुछ अंतराल के बाद, कुछ इंटरवल के बाद अगर वो कुछ इंटेक कर सके फ्रूट्स या वेजिटेबल्स या फिर पानी ले सकें, तो ये वाली fasting उनके लिए भी सही होती है। तो नवरात्र के टाइम पे तो हम सारे लोग जो हैं वो फ्रूट वेजिटेबल्स या फिर पानी वगैरह लेते हैं, तो ये वाली जो fasting होती है ये हमारे ओरल लीजन के लिए भी बहुत अच्छी होती है, हमारे पूरी बॉडी को डिटॉक्स करने के लिए भी बहुत अच्छी होती है, क्योंकि इसमें ना तो डिहाइड्रेशन होती है और ना ही हमारे बॉडी में विटामिन्स और प्रोटीन्स और मिनरल्स की कमी होती है। क्योंकि इस कंडीशन में सिर्फ जो है वो ग्रेन्स को अवॉइड किया जाता है, जिससे कि हमारा जो स्टमक होता है वो भी बहुत हैप्पी होता है, उसको डाइजेशन करने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है, इसीलिए हमारा जो बॉडी होता है उसकी इम्यूनिटी बहुत अच्छी हो जाती है। और किसी भी डिजीज़ से फाइट करने के लिए, जो ऐसी डिजीज़ जो बहुत पुरानी हो चुकी हैं, ऐसी डिजीज़ से फाइट करने के लिए हमारे बॉडी को और ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ता है और हमारी इम्यूनिटी ही हमारे डिजीज़ेस को ठीक करने के लिए आगे बढ़ जाती हैं। लेकिन रमज़ान के दिनों में जब लोग दिन भर निर्जला fasting करते हैं, बिल्कुल भी पानी वगैरह नहीं लेते हैं, तो इस कंडीशन में उनमें डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम भी हो सकती है। उन लोगों को बहुत सारे ओरल लीजन जो है वो क्रिएट हो जाते हैं, जैसे हेलिटोसिस है, डेंटल कैरीज है, जीरोस्टोमिया है, या फिर कोई भी ओरल लीजन है, जैसे कि अगर एफ है या फिर ल्यूकोप्लेकिया है या लाइकेन प्लानस है, तो इस इस कंडीशन में थोड़ा बढ़ने लगता है। इसलिए अगर कोई भी ऐसी fasting होती है जिसमें निर्जला होती है तो मैं उन्हें अवॉइड करती हूँ कि अगर उन्हें पहले से ही कोई डिजीज़ अगर है या फिर उन्हें डायबिटिक है या कोई ओरल लीजन है तो कृपया करके वो इस तरीके का निर्जला वाली fasting ना करें, क्योंकि उसमें डिजीज़ जो है वो बढ़ने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तो आशा करते रहेंगे आपसे कि आप व्रत भी करेंगे, डेली fasting करिए, पर एक प्रॉपर वे में कीजिए कि उसमें अच्छे से जूस जूसेस को लेते रहिए, जिससे कि आपके बॉडी में vit C की डिफिशियंसी कभी ना हो, क्योंकि vit C जो होता है वो हर कंडीशन में डिजीज़ को हील करने का काम करता है, उसे ठीक करने का काम करता है। तो आप एक प्रॉपर इंटरवल पे जूसेस और पानी का सेवन करते रहिएगा। और मेरा उम्मीद है कि आप ये समझ चुके होंगे कि fasting करने से हमारे जो है वो प्रॉब्लम जो है डिजीज़ेस के वो सॉल्व होते हैं, लेकिन उसके लिए कुछ कंडीशंस होती हैं। उस कंडीशंस में अगर आप अच्छे से फॉलो करते हैं तो आप बिल्कुल ठीक हो सकते हैं। ये वीडियो को जितना ज़्यादा आप शेयर करेंगे, लोगों के मन में इस चीज़ को लेकर के उतनी ही ज़्यादा जागरूकता आएगी कि fasting हमें किस तरीके से करनी चाहिए। और अगर अगर बहुत सारे कोई सीवियर डिजीज़ होती है तो उस कंडीशन में fasting हमें नहीं करना है, वरना बॉडी के ऊपर बहुत ज़्यादा निगेटिव इफेक्ट भी देखने को मिलता है। तो ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपके साथ शेयर करते रहेंगे, मिलते रहेंगे आपसे। आप मेरे चैनल से जुड़े रहिएगा और अपने आसपास के लोगों का ख्याल रखिएगा, अपना भी ख्याल रखिएगा। Thank you so much, take care, bye bye.